ओम शांती मनों सा सेवा पर हम अध्यन करें हैं आज का विशे है संकल्प सिद्धी और सिद्धी स्वरूप पार्टीन संकल्प की सिद्धी प्राप्त करने तथा सिद्धी स्वरूप बनने का साधन और विधी साधन क्या है और विधी क्या है पावित्रता और एकागरता पावित्रता और एकागरता नमबर एक, पवित्र ताही सिद्धी का सादन, ये भाबा ने 19 मार्थ 1988 को बताया, कि पवित्र ताही सिद्धी का सादन, सफलता तुम्हें तब मिलेगी, जब तुम पवित्र पनेंगे, और पवित्र किसे कहते हैं? और अच्छी तरह, जहां, जिसमें कोई मिलावर नहीं, मैं के साथ मेरा नहीं, मैं आत्मा हूं, बस मेरा उसके साथ कुछ भी नहीं, और एक बाबा को हम मेरा कर सकते हैं, क्योंकि वो 100% प्यूर है, उसकी पवित्रता से, अच्छी हमारी अध्रता हूं, मालो 80 है, भाबा तो 100 है न, तो हमें दोनों को मिला के आप भी करे तो हमारी 99 बड़ेगी न, कम तो नहीं होगी न, और यदि हमारी अस्य और किसी दूसरे को मिलाया तो उससे हमारी पवित्रता क्या हो जाएगी कम हो जाएगी न तो हमें सिरफ एक शिव बाबा को मिलाने से हमारी पवित्रता काम नहीं होगी बाकी और किसी को मिलाया तो हमारी पवित्रता में क्या आजाएगी नमबर दो, तीवर पुर्शार्त की सहज विदी, जिससे सहज सिद्धी प्राप्त हो जाए अर्थात सदा सिद्धी स्वरूप हो जाएं, संकल्प, गोल, वाकर्म सिद्ध हो जाएं, जिससे विश्व की आगे परसिद्ध होंगे, वो सहज विदी कौन सी है? एक शब्द की विदी है, एक शब्द की विदी है, जिस एक शब्द को अपनाने से सिद्धी स्वरूप हो जाएंगे, जिससे संकल्प, बोल और कर्म, तीनों का संबंध है, वो एक शब्द है, एक आग्रता, वो एक शब्द है, एक आग्रता, क्या होती है एक आग्रता, एक बाप की सिरी मत पर ही संकल्प, बोल और कर्म हो, और किसी के पुछना नहीं है, पुछने का भी संकल्प ना हो, और किसी को देखने का भी संकल्प ना हो, तब उसे कहा जाता है एक आगरता केवल एक बाब की सिरीमत पर संकल्प चलाना, बोलना और करना और अंदर जाने का रास्ता हमारे दो हैं आखें देखना है तो बाबा को, सुनना है तो बाबा को बस देखना और सुनना ये दो दर्वाजे हैं बाबा से, इन दोनों में किसी और की एंट्री नहीं ये बाबा ने कहा 28 दिसंबर 1989 को अच्छा ओन शंती और विस्तार से जानने के लिए प्रजा पिता ब्रमा कुमारी इश्वरिये विश्व विद्याले के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर करें और यदि कोई प्रशन है तो 9213106986 पर केवल टेलिग्राम करें 9650692270 पर केवल वर्शेप करें 49 ओम शंती